आज हम शुरू करेंगे एंटो त्री विल्विन का नेक्स टॉपिक पिंक स्ट्रेम बॉरर या जिसे गुलाबी सुन्डी कहते हैं पिंक स्ट्रेम बॉरर या गुलाबी सुन्डी आजिaway इसका विप्म, इसकी डीस्टिबिशन का है इसका होस्त प्लांट कौन 사ा है क्था इसकर प्लांट को डामेज करते हैं और इसका प्लांध का है तो इसका पाईलम बॉर गासी अज़ किसे किया जाता है? और अभी हम बात करते हैं कि जो ऑडर है वो कौन सा ओडर है लेपिट्रोप्ट्रा और इसकी फामली है नॉप्टीजी तो इसकी जो जीनस और इसका जो स्पेशिज है ताट इस सेस्मिया और इसकी जो स्पेशिज है इन्फेरिनेंस तो नेक्स हम बात करते हैं इसके होस्प्लांट के कि इसका जो होस्प्लांट है वो किस परकार का है या कैसा है किस परकार से ये अपने होस्प्लांट के उपर है हुई अपने लाइफ को सप स्पैंड करते हैं तो इसके जो पहले हम बात करते हैं सब से बहले वह बात करते हैं कि इसके घौस प्रांट कौन-कौन से हैं इसके जो प्रांट है वो हैं गेहों धान मक्का जवार गन्ना रागी और कुछ नासे या ऐसे घाज इसके उपर यह अपनी लाइफ साइकल को पुड़ा करता है नेक्स जम बात करते हैं इसके डिस्ट्रिब्यूशन की या इसके वित्रण की तो इसका जो डि अब जब हम बात करते हैं इसके तामेश की ऩी हमारे पास जो इसके हमारे पास दो स्टेजद हैं या लार्वा या एडल्ट इन दोनों में 표 में ही कोई ऐसी स्टेज है जो में नुक्सान ती रobile के कप इंसक्त को नुक्सान पहुंचाते हैं तो इसका होता है वह एक लेल के उपड़ींग लीउपर की क्यों गी जाती है इसकी जो हमारे पास टामेज करने की जो स्टेज है यह हमारे हम पास हानिकार कर दबस्था वह इसकी सुन्डे या इसका लारवा इस इसक्ट का उटा रहे हैं वह फसलों को नुक्सान मिंचाता है क्या करता है यह लीव्स की जो शीट है उसको डामज करता है और फिर यहां इंडर करता है यह तने में इसके नाम से हमें क्लियर है कि इस इंसेट का जो तनाम मां को गया है तनामेदद और इसको कौन से पार्ट को डैमेज करता है स्टेम को तो यह जो स्टेम का जो कुशन है उसमें पहुँच जाते करते हैं और यह काश़ा करते हैं या आप करते हैं तो इस को लाइज करते हैं उस कटिशन में क्या होता है वो ब्लांट शुप जाता है और डेड़ हट की तरह दिखाए देता है और सेक्टिब टेकट बालिया जो बनती है अनाज में उससे पूरव अगर इस इंसेक्ट का अटैक होता है तब क्या होता है कि जो बालिया हो सुख जाती है और जो उसमें दाने हैं धान के दाने या बालियोरं का ने हैं जाता है और विकशरी और में रही बालिया जाती है और यह लेड़ से क्रांग हो कर मार्च तक जयता है और एप्रेल से जुलाई तक ये गन्य की फसल को डामेज करता है जुलाई से टूबर तक धान पर सक्रिया रहता है और जो उत्री भारत है उसमें जब सुश्क मौसम होता है तो मक्का और जुआर की फसल पर अकर्मन करता है निक्स बात करते हैं इसकी लाइफ हिस्ट्री की पहले हैं कि या तो तीन स्टेज़शन होता है या जा पाई जाती हैं इंसेटकी पूरी लाइफ में तो थ्री स्टेज़ेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें पाई जाती है फर्स्ट हमारे पास यह एक सेकेंड हमारे पास यह लार्वा थर्ड इसका प्यूपर एंड फॉर्थ इस एड़न्ट यह चार स्टेजर इसके लाइफ साइकल में पाई जाती है यह जाती है और यह जो एक लेंग की जाती है वो ग्रुप्स में की जाती है या सबूंगे की जाती है और एक जो इन फीमेल इसक्ट आपने डाइफ तैमें अबाउट फॉर्ट अंडर्ड एक्स देती है और प्यंकी जाती है तो हैजोने के पूट कर इससे क्या निकलते कैस है वह साथ से 10 दिनों के इनदर यह जो जाते है तो नेक्स हमारे हैपर इसके कूण से श्चेजर आती है लाइव रगahn की यह और एक जो फूरत है उसके बाद जो अवस्था में रहती है वो लारवा या सुन्डिंग होती है जो पत्यों की दीव शीथ को डामेज करके घां जाती है तने के अंदर गूज जाते हैं नामसे क्लिए तना बेदग्रेश घां जाएंगे यह तने के अंदर तो यह तने के सब्सक्राइब इसमें निर्मोचन के करिया शूरू होती है और जिससे 25 mm पुरी तरह से बिक्सित सुन्डि बन जाती है जो की घुलाबी रंकी होती है और उसके सिर्फ पर जो उसका सरीर है वो कैसा होता है सिलेंड्रे के लिए बेलना का इसका चरीर होता है और इसकी बोड़ी पर तहरे रंग के स्पोर्ट पाए जाते हैं तो यह हो गया हमारे पास लार्वा नेक्स जुम बात करते हैं क्रिमिकोश या प्यूपा की तो यह क्या होता है जो पूरन विक्सित पूरन विक्सित जू सुन डी है वो तने के अंदर फोशावासने में बनता है जो पूपा का फॉर्मिशन होता है यह जब बनता है वो तने के अंदर ही बनता है और वो प्रहून किलर का होता है जिसकी लंबाई लगवर 12 mm होती है और इसके जो पंक हैं उसके खिरारों पर ब् अगली कौन सी बारे पास वस्थाप्त में बदलता है यह प्रोड में अडल्ट में जो प्रोड केट है यह जो अडल्ट इंसप्स मलते हैं वो खास की रंग जासे होते हैं और लगवर 12 mm लंबे होते हैं अब इसके मॉर्फोलोजिकल क्यों होते हैं जो कि पर इसके नि excitement को मैं कृते हैं तो कीटी भी कहा रहा हुआ और उक्लासीग पैशिकेशन की जब शुरुआत होते हैं सबसे पहले क्या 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 जाता है कि ये इंसक्त कौन सा है कि स्पश्षा है कि स्वालें कए कि स्वास्क क्शन क्या किस और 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 यandruk क्वाली में पीछे के पंग वाल होते हैं सामने से दिखाई देंगे हमें पंगों पर ब्लाक कलर की लाइन और पीछे के पंग वाइड कलर के तो यह मॉर्फोलोजी को इस और अडंडिफिकेशन ऑफ इंसेट अब जो प्रोड की तो होता है जो हमारे पास अडंड मिलता है वो क्या करता है एक से दो दिन के बाद ही जो फिमेल इंसे कोपुलेशन की किरया होती है एक से दो दिन में ही कोपुलेशन की प्रोसेस होने के बाद जो फिमेल है वो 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 तो अब क्या होता है कि इसकी जो गेहों की फसल में इसकी 1 साल में 4 ऑड़ियां होती हैं तो 4 दिआ 4 पैड़िया पूरे 1 साल में मिलती हैं तो जब उत्तरी भारत कि गतरते हैं तो वहां यह मार्स नवंबर तक एक्तिफ रहते हैं और जब सर्दियों में क्या अवस्था होती है शीद निश्क्रियता की अवस्था में रखते हैं और अगें जब मौसम चेंज होता है फरबरी में तो फिर ये वापस एक्टिव हो जाते हैं और गेमों और जो पर अटेक करते हैं यूंकि फसल लगपक पकने वाले होते हैं हुमारे पास किया है एक का होता है एक दिए जाते हैं लीवस पर लीवस पर लीवस के उपर सब्दक बैसले हैश थाइंगं ताइम होता है है। के बाद क्या होता है एक जब फूर जाता है तो हमें मिलता है और लार्वा की जो स्टेज है लार्वा की स्टेज लीव से होते हुए कहां चले लीव के उपर डैमज करने के बाद कहां एंटर कर जाती है स्क्रेटिन कें अंदर लख-भग 30 डेज तक इसमें दिर्मोचन की गिरे णभाए होती है क्यों से को है और पूपा बता है यह जो इस लार्वा की हमारे पास सेकंड स्टेज यह हमारे पास स्टेज विक्त होता है तो इस अब्स अबस्था से थर्ड वस्था में बदलते हैं और अब क्या होता है seven central page के बाद हमें क्या मलते दो बनने के ही एक से दू दिन के क्या हो जाता है क्या सी प्रोसेस की लिख होND फीर से क्या होता है से फीर है ने फॉर्स दॉस्ट, फिर को सी की हमारे पास इसकी सारी स्टेज़ स्में जाते हैं और इसमें कंप्लीट मेर्टम और फोसेस भाया जाता है और टोटल लाइफ साइके 36 तो 63 देज की होती है और एक साल में एक से अधिक जनरेशन्स मिलती है नेक्स बात करते हैं में इसके नियंतरण की या इसके कंट्रोल की अब क्या होता है कि यह हो और मक्का या जवार के बा सब्सक्राइब करने चाहिए और यह जो पाइरिफाइस क्लोरो एंट्रीपनोल कार्टेफ हाइट प्री प्रीप्राणिल ट्राइजोपास इत्यादी जो यह दवाई हैं इनका भी पर्योग करके हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं यह जो इंसेक्ट का अटैक होता है और जो सब्सक्राइब करके हम इन जो लार्वेजें उसको मिन्सुलियों को नस्ट कर सकते हैं एक परसेट्स को भी पर्योग में ले सकते हैं जिससे क्या इनके एक को डैमेज किया जा सकता है